दिवयंका से पाटी अभी खत्रों की खिलाडी सीजन 11 में जिस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं या फिर करके आए हैं उसके लिए काफी साधा चर्चाय औरेडी बटोर रहे हैं कि इस तरीके से उन्होंने हिम्मत दिखाई है उसके बीवाने हो गए हैं और सबी जगे नाम सेलेक्ट किये जाए हैं contestants के तो बहुत bus create हो जाता है कि कौन सा contestant Big Boss में आएगा कौन सा contestant नहीं आएगा, कौन आना चाहता है, कौन नहीं आना चाहता है क्या concept होने वाला है, किस-किस को approach किया जा रहा है तो ऐसे में दिव्यांकर रिपाटी के पांस भी पहुचा है Big Boss का offer पर उन्होंने इस offer को नहीं किया है, except और शाहिद वो नहीं भी करे because she feels कि खत्रों की खिलाडी में फिर भी physical phobia से लेकिन उनको एक जो है अलग वाला phobia है, that is leaving behind her family and her husband, वो अपने husband और अपनी family से इतना दूर रही नहीं सकती तो अगर ऐसा option आता है, कि उन्होंने Big Boss चूज करना पड़े और अपने husband और family से बहुत लंबे समय के लिए दूर रहना पड़े तो possibly वो नहीं कर पाएंगी, वो इसी चीज़ से सबसे जादा डर जाती है खत्रों की खिलाडी में तो उन्होंने perform कर लिया लेकिन अगर बात करे Big Boss की तो शायद वो Big Boss में कभी भी ना जाएं तो भई यहां पे दिव्यांका रिपार्टी ने किया है बड़ा खुला सा Big Boss को लेकर लिख दीजोए आप लोग अपनी राए कॉमेंट सेक्शन में कि आपको क्या लगता है दिव्यांका की इस बात के बारे में बाकिमाई स्वानों के साथ जोड़े रहे हैं और भी खबरे हैं लगातार इसी तरीके से आप तक पहुंचाते रहेंगे